दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे YouTube पे एक वीडियो को ओपन किया और अगर मैं इस वीडियो में कमेंट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे कमेंट ऑफ दिखा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं comments are turned off, यानी यहाँ पे मैं इस वीडियो में कमेंट नहीं कर सकता हूँ। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है ये बहुत सारे लोगों के साथ होता है। बहुत सारे लोग हमेशा इंस्टाग्राम पे मैसेज करके बोलते हैं कि भाई मेरे वीडियो का कमेंट बंद हो गया है, क्यों बंद हो गया है और इसको हम लोग कैसे ठीक कर सकते हैं, यानी अपने वीडियो का comment on kaise kar सकते हैं, ये बहुत सारे लोग पूछते हैं। तो इस video में मैं आप लोग को बताऊंगा कि आपके वीडियो का अगर कमेंट बंद हो गया है तो उसको आप दोबारा ऑन कैसे कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी यूजफुल है, आपको एंड तक देखना है। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आ रहे रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको प्रॉब्लम समझना पड़ेगा कि आखिर वीडियो का कमेंट्स बंद क्यों होता है, उसके बाद आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो YouTube पे यहाँ पे दो कैटेगरी चलता है, जैसे कि अगर आप बच्चों के लिए वीडियो बनाते हैं तो बच्चों का सेटिंग आपको सेट करना है। उसके बाद अगर आप बच्चों के लिए वीडियो नहीं बनाते हैं तो not made for kids आपको सेट करना है। और अगर आप बच्चों का यानी S I made for kids का अगर आप सेटिंग कर देते हैं तो आपके वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो भी बंद हो जाता है आपके चैनल का। मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन भी बंद हो जाता है। और अगर मैं इस वीडियो को इस तरीके से प्ले करता हूँ और यहाँ पे अगर मैं इसको छोटा विंडो कर देता हूँ तो यहाँ पे वीडियो भी बंद हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम होता है जब आपके वीडियो में made for kids setting set हो गया होगा। तो अब ये कैसे ठीक कर सकते हैं ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो आप इसको तीन तरीके से ठीक कर सकते हैं। जब आप वीडियो अपलोड करते हैं उस टाइम भी आप ठीक कर सकते हैं, या फिर अगर आपका वीडियो अपलोड हो गया है तो उस टाइम भी इसको आप सही कर सकते हैं, या फिर अगर आप एक एक करके सारे वीडियोज़ का सेटिंग नहीं चेंज करना चाहते, आप एक ही सेटिंग में सब वीडियो का सेटिंग हो जाए इस तरह भी करना चाहते हो तो ये भी हो जाता है। तो चलिए मैं आप लोग को तीनों सेटिंग के बारे में बताता हूँ कि तीन तरीके से आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले जब आप वीडियो अपलोड करते हैं, मैं आप लोग को दिखाता हूँ, यहाँ पे मैं कोई भी वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे इस वीडियो को सेलेक्ट किया, नेक्स्ट के ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइटल का ऑप्शन मिलता है, फिर डिस्क्रिप्शन, फिर यहाँ पे विजिबिलिटी, ऑडियंस, इस तरीके से। तो यहाँ पे जो आपको ऑडियंस का ऑप्शन मिलता है, अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। तो पहला ऑप्शन मिलता है yes it's made for kids और सेकंड ऑप्शन मिलता है not it's not made for kids. तो यहाँ पे आपका जो सेटिंग है वो यहाँ पे एस पे टिक हो गया होगा, तो इसको आपको ठीक करना है। तो जब आप वीडियो अपलोड करते हैं उस टाइम आपको not made for kids यानी सेकंड ऑप्शन को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जिस सेटिंग जिस भी वीडियो में आप इस तरीके का सेटिंग करेंगे तो उसमें आपके वीडियो का कमेंट भी बंद नहीं होगा और साथ में आपके चैनल का नोटिफिकेशन भी बंद नहीं होगा। उसके बाद जो आपने वीडियो अपलोड कर लिया है, यानी बहुत दिन पहले आपने अपलोड करके रखा है और उसका भी अगर कमेंट बंद हो गया है तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो इसके लिए तो आपको सबसे पहले वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे वाई टी स्टूडियो का ओपन कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा वीडियो आ जाता है। तो कोई ऐसा वीडियो जो कि मैंने बहुत पहले अपलोड किया था और उसका कमेंट बंद हो गया तो उसको आपको ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ से फिलहाल कोई भी वीडियो को ओपन करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको पेंसिल का आइकन मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे भी आपको ऑडियंस का जो ऑप्शन मिलता है सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो फिर से आप यहाँ पे देख सकते हैं वही दो आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। तो यहाँ पे अगर आपका येस पे टिक है तो इसको आपको नो पे टिक करना है और इसको यहाँ पे आपको सेव कर देना है। तो यहाँ पे आपको दूसरा तरीका पता चल गया।
अब मैं आप लोग को तीसरा तरीका बताता हूँ। यानी मान लीजिए कि आपके बहुत सारे वीडियोस का कमेंट बंद हो गया है, आपके चैनल का नोटिफिकेशन बंद हो गया है, या फिर अगर आप वीडियो प्ले करते हो और छोटा विंडो करते हैं तो वहाँ पे वीडियो बंद हो जाता है, रुक जाता है, तो उसको कैसे ठीक कर सकते हैं ये मैं आप लोग को बताता हूँ। तो इसके लिए आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है और क्रोम ब्राउजर में आपको अपने चैनल का वाईटी स्टूडियो ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पहले ऑन ओपन करके रखा था। तो अगर आप यहाँ पे नीचे ध्यान देते हो तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे आपको सेकंड नंबर में चैनल का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद इधर आपको यहाँ पे एडवांस सेटिंग का जो ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं फिर से आपको वही दो ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है और यहाँ पे एक तीसरा ऑप्शन भी है। तो मैं तीनों ऑप्शन के बारे में बताता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप अपने वीडियो का comment on करना चाहते हैं तो सेकेंड ऑप्शन को आपको टिक करना है, या फिर अगर आप बच्चों के लिए वीडियो बनाते हैं, आपको कमेंट से कोई लेना देना नहीं है, तो आप फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन ही सेलेक्ट करना चाहिए। उसके बाद ये तीसरा ऑप्शन आपको क्या देखने के लिए मिलता है ये मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो तीसरा ऑप्शन में अगर आप टिक करके रखते हैं तो आपको हर एक वीडियो के लिए अलग अलग सेटिंग करना पड़ेगा। यानी अगर आप हर वीडियो में अलग, यानी किसी में अगर आप कमेंट ऑन रखना चाहते हैं, कोई आप, आपके बच्चों के लिए आप वीडियो बनाते हैं तो आपको बच्चों का सेलेक्ट यानी फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। कोई अगर आप नॉट मेड फॉर किड्स के लिए वीडियो बनाते हैं तो वो सेलेक्ट करना है। यानी आपको तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करना, आपको सेकंड ऑप्शन ही सेलेक्ट करना है। तो सेकंड ऑप्शन पे सेलेक्ट टिक करने के बाद यहाँ पे आपको कॉर्नर में सेव करने का जो ऑप्शन मिलता है इस पर क्लिक कर देना है। और जैसा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके चैनल का सारे वीडियोज का सेटिंग एक ही बार में हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से आप अपने वीडियोज़ का comment on कर सकते हैं। तो यही था इस video में। अब आपको नीचे कमेंट करके बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर वीडियो आपके लिए यूजफुल था तो इस वीडियो को लाइक करना है, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही यूजफुल वीडियोज देखने के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। साथ में नोटिफिकेशन बेल को आपको जरूर ऑल पे सेलेक्ट कर लेना है।